शराब की अवैद रूप से बिक्री करने वालों के खिलाफ जांजगर चुले के अलग-अलग थाना छेत्रों में पुलिस द्वारा कारवाई करते हुए चार मामलों में चार आरोपियों को गिरफतार किया गया है। पुलिस ने पहली कारवाई सारा गाउ थाना छेत्र के ग्राम लखुरी में की जहां मनीश कुमार सहिस नामक व्यक्ती के घर पर छापा मार कारवाई कर 15 लिटर कच्ची शराब की जबती बनाई। दूसरी कारवाई में रमेश यादव नामक व्यक्ती के घर छापा मार कारवाई कर 35 लिटर महुआ शराब की जबती की। तीसरी कारवाई बिर्रत आनोचेतर में हुई जहां ग्राम ताल देवरी निवासी रामकुमार बगेल के घर रेट कारवाई कर 8 लिटर कच्ची शराब जबत की गए। वहीं ग्राम सोनादाह निवासी शैलेंद्र कुमार खूटे के घर छापा मार कारवाई कर महुआ देशी और अंग्रेजी शराब की चपती बनाए गए। सभी आरोपियों के किलाफ पुलिस द्वारा आपका रियक्ट के तहट कारवाई की जा रही है। एसियन नियूस के लिए जांजगिर से भरत सिंग चौहान की रिपोर्ट